हेलो दोस्तों, welcome to my channel GYAN BHARAT। तो आइए शुरू करते हैं। Use of has have had, इसका अर्थ होता है पास होना या रखना। सिंपल प्रेजेंट में क्या करते हैं, Has Have का प्रयोग करते हैं। सिंपल पास्ट में Had का प्रयोग करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सिंपल प्रेजेंट, सिंपल प्रेजेंट में प्रयोग करेंगे Has Have का, और इसमें सिंगुलर या सिंगुलर के साथ Has, प्लूरल के साथ Have का प्रयोग करते हैं। आइए एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। पहला एग्जाम्पल है, उसके पास एक घड़ी है। He has a watch. Next है, तुम्हारे पास एक साइकिल नहीं है। You have not a cycle. क्या तुम्हारे पास एक मोबाइल है? तो ये इंटरोगेटिव है। Have you a mobile. मेरे दो भाई बहन हैं। I have two brother two sister. Next है, तितली के दो पंख होते हैं। Butterfly has two wings. Next है, गाय के चार पैर होते हैं। The cow has four legs. Next है, राज के पास दो जोड़ी जूते हैं। Raj has two pairs of shoes. Next है, हमारे पास दस रुपये, we have ten rupees. Next है, सिंपल में, सिंपल पास्ट में सिंगुलर और प्लूरल के साथ Had का प्रयोग करते हैं। आइए एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। पहला है, मेरे पास एक जोड़ी जुराब है, यानी मोजे। I had a pair of socks. उनके पास बहुत सी पुस्तकें थीं, उनके लिए they had many books. Next है, मेरे पास पाँच सौ रुपये नहीं थे। I had not five hundred rupees. Next है, नाग के पास मणि नहीं थी। Cobra had not gem. Gem, gem means होता मणि। नेक्स्ट है, क्या उनके पास अक्ल थी? Had they any sense. Next है, उसे सिर दर्द था। सिर दर्द के लिए हेडेक लगाएंगे। She had a headache. यात्रियों के पास टिकट नहीं थे। The passengers had not tickets. वे तीन मोबाइल रखते थे। They had three mobiles. They had three mobiles. जानकारी अच्छी लगी तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए।